देश अब तक चैनल में आपका स्वागत है इस वक्त की बड़ी खबर हर्याना में बिजली की किलत चल रही है गाउं में 24 घंटे में से महस 10 घंटे ही बिजली सप्लाई दी जा रही है जिससे ग्रामिन काफी परेशान है वही बिजली भाग द्वारा स्रेंट्री चार्ज के नाम पर भारी भरकम बिल दिये जा रहे हैं जिससे ग्रामिनों की समश्या और बढ़ रही है एक तो बिजली नहीं उपर से बिल में अधिक रूपे दिये जा रहे हैं भारी भरकम बिजली बिल आने पर गोहाना के गाउं बिचपड़ी जागसी गंगेसर माजरा जैसे ही ग्रामिनों के दुवारा जाम लगने की सुचना पुलिस को मिली तो पुलिस वे बिजली के भाग के अधिकारी मोके पर पहुचे पुलिस वे बिजली अधिकारी यो ग्रामिनों को जाम खोलने को लेकर समझाते दिखे की सुचना के बाद मोके पर पहुचे बिजल तारी को गाओं गाओं में भीलिष सिकायत दरबार लगाया जाएगा उसमें घ्रामिनों के भील ठीक कर दिये जाएंगे लेकिन इन बिला का बनगा कोई तुक नहीं है नौस्टो एक रुपया बिला रहा है अरे विरोध किया रहा है यह पूरा पूरा गाउं बेल नहीं बढ़ागा यह ठीक कर दिया तो बिल बढ़ते आ रहे पिचाव्चाव प्रसेंट पर बैल रहे और सदागे पढ़ते आ रहे रोड़ जाम कर रहा है क्या रोड़ दाम नहीं खोल गए तरह हमारी मांग पूरी नहीं होगी दलबीर सरपंच एक सरपंच है तो हम तीन दिन भी दर्वार लगा के इन बिल को अभी हम घटा देंगे और करंट बिल का सिरफ चार्जिज लिया जाएगा कैशियर को भी हम साथ लेकर आएंगे बिल भी साथ साथ पे कर सकते हैं श्रीक में सक्कूर्टी ओती है जैसे एक्सटा लोड चलता है तो उसकी चार्ज हो जाती है ऐसे लोड बश्यकार अम फूरा पर श्राइब हो सकता है पर पूरा ना कुछ की सहमती बनिया कुछ वह बहुए एक पर इसको दुबारा चेक्तर है झाल झाल